उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद में एक ही परिवार के नौ लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इस परिवार के एक सदस्य की 25 नवंबर को शादी हुई थी और 4 दिसंबर को उसकी मौत हो गई। इस युवक में कोरोना वायरस के लक्षण थे, लेकिन कोरोना की जांच नहीं कराई थी। बीमारी को छिपाना नुकसानदायक हो सकता है, पर इस हद तक हो सकता है यह किसी ने सोचा नहीं होगा। आज पूरा विश्व कोरोना महामारी से परेशान है, वैक्सीन का इंतजार है, साथ ही लापरवाही भी बेहद बेहिसाब है। इस लापरवाही की जीती जागती तस्वीर देखने को मिली यूपी के फिरोजाबाद में, जब एक जीवन की नई शुरुआत शुरू होते ही उजाड़ कर रख दी इस बीमारी ने। दरअसल मामला फिरोजाबाद जिले के थाना एका क्षेत्र का है, जहां के गांव नगला सवंती में रहने वाले युवक योगेंद्र का विवाह बंधन 25 नवंबर को हुआ, जो महज आठ दिन बाद ही युवक की मौत के साथ ही बिखर कर रह गया। वजह थी कोरोना की भयानक महाबीमारी के प्रति लापरवाही दिखाना। 4 दिसंबर को युवक की मौत के बाद इस लापरवाही का खुलासा हुआ तो तब तक कईयों को इस बीमारी की चपेट में ले चुका था। नवविवाहिता सहित घर के नौ सदस्य अब बीमार थे। इन सबको इस कोरोना महामारी को कम आंकने का खामियाजा उठाना पड़ रहा था। सरकारी गाइडलाइंस का सही ढंग से पालन नहीं किया गया था। मौत के बाद हुई जांच का खुलासा इस परिवार के लिए कहीं ज्यादा दुख देने वाला था। हालांकि मामला जानकारी में आते ही प्रशासन ने तेजी दिखाते हुए रिश्तेदारों सहित 45 लोगों के सैंपल लिए, जिसमें घर के 9 सदस्य संक्रमित निकले। फिलहाल इन्हें आइसोलेट किया गया है। यह घटना बेहद दर्दनाक है, साथ ही एक सीख भी देती है कि जब तक वैक्सीन नहीं आती तब तक बीमारी से बचाव ही एकमात्र रास्ता है इससे बचने का।